हेलो फ्रेंड्स, मैं engineer Rahul Ranjan study India Adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है, इस चैनल पे कंटिन्यू क्लासेज पॉलिटेक्निक का धमाकेदार तरीका से बेहतरीन क्लासेज चलाया जा रहा है। दोस्तों, अब तक हम लोगों ने बहुत से महत्वपूर्ण चैप्टर, महत्वपूर्ण टॉपिक को डील कर लिए हैं। जैसे आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पे आप लोग को स्टैटिक्स का पूरा कंप्लीट कर दिया गया है, एलसीएम एचसीएफ पूरा कंप्लीट करा दिया गया है, एवरेज पूरा कंप्लीट करा दिया गया है, परसेंटेज आपका पूरा कंप्लीट करवा दिया गया है, सिंपल इंटरेस्ट पूरा कंप्लीट करवा दिया गया है, प्रॉफिट लॉस पूरा कंप्लीट करवा दिया गया है। आज जो आप लोग का नया चैप्टर स्टार्ट होने वाला है वो है compound interest, जिसको बोला जाता है चक्रवृद्धि ब्याज। आज हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज का जुगाड़ लगा लेते हैं, कैसे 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 जो है चक्रवृद्धि ब्याज को निकाला जाता है। शॉर्ट मेथड, बेहतरीन मेथड, धमाकेदार तरीका सीखना है। तो सभी लोग फुल एनर्जेटिक होकर के वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आज जो है क्लास नंबर 93 यानी तिरानवे नंबर का क्लास है जी। पेड स्टूडेंट सभी को जो है सॉल्यूशन मिल जाएगा पेड वाले को, ठीक है ना। इसलिए पेड जो स्टूडेंट जो अभी तक पेड नहीं किए हैं वो जल्द से जल्द पेड ग्रुप में ज्वाइन कर ले। थोड़ा सा हम लोग आप लोग को दो मिनट समय दिया जा रहा है, दो मिनट सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज हम लोग compound interest का द एंड करने वाले हैं, ठीक है ना। सबसे पहले थ्योरी देखेंगे, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन को लगाएंगे, क्योंकि एक क्वेश्चन compound interest से आपको जरूर पूछेगा, ठीक है ना। देखिएगा, पेड स्टूडेंट के लिए आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे सिलेक्शन कोर्स जो आप लोगों के लिए लॉन्च किया गया जस्ट स्टूडेंट के हेल्प के लिए किया गया है, तो आप लोग इस हेल्प में पार्टिसिपेट होइए और अपना जो है वर्चस्व दिखाइए। देखिएगा, सबसे पहले जो भी क्लास है मॉर्निंग में physics और केमिस्ट्री का आठ बजे क्लास होता है, उसका सोल्यूशन जो है पेड ग्रुप में आज दस बजे तक प्रोवाइड करा दिया जाता है। मैथ का दो बजे होता है, चार बजे तक सोल्यूशन प्रोवाइड करा दिया जाता है। और जितना भी क्लास अब तक हो गया है, बैक क्लासेस, क्वेश्चन बैंक, ये सारा जो है वो क्वेश्चन बैंक और फॉर्मूला Tricks ये सब पेड ग्रुप में जो है अपलोड किया जा रहा है। तो सभी लोग क्लासेज डेली अटेंड किया कीजिए। क्या बेनिफिट होने वाला है स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अभी टाइम नहीं कि आपको बताया जाएगा डिटेल्स में, ध्यान से देख लीजिएगा, ये आपको पेड ग्रुप में बेनिफिट होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको कुछ नहीं, 399 आपको पेड करना है ओनली, बस एक बार 399 आप पेड कीजिए, आपको पूरा स्टडी मटेरियल पॉलिटेक्निक का महत्वपूर्ण क्वेश्चन और साथ ही साथ सभी का सेलेक्ट जो है सॉल्यूशन करके आप लोगों को प्रोवाइड कराया जा रहा है। ये 30 में जो डेट रखा गया है ना, अब ज्यादा टाइम नहीं है। देखिए आज 29 तारीख यानी कल लास्ट डेट है, कल आपका पेड ग्रुप का लास्ट डेट है। जो स्टूडेंट अभी भी सोच रहे हैं ना, वो कहीं ना कहीं अपने आप को एक ईयर पीछे कर रहे हैं, एक साल अपने आप को पीछे कर रहे हैं। इसलिए सभी लोग ज्वाइन कीजिए, ठीक है ना। कल लास्ट डेट है, ज्वाइन कैसे करना है देख सकते हैं। ये आपको एसबीआई का अकाउंट नंबर है, ये अकाउंट पे आपको 399 रुपये आपको पे करना है। और ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, इस व्हाट्सएप नंबर से कॉल करके या व्हाट्सएप करके उस पे स्क्रीनशॉट सेंड कर देना है पेमेंट कंफर्मेशन का। आप पेमेंट गूगल पे, फोन पे, पेटीएम किसी के माध्यम से कर सकते हैं, या फिर अपने रिलेटिव में कोई चलाते हैं नेट बैंकिंग या फिर कैफे, इंटरनेट दुकान, किसी के द्वारा भी ट्रांसफर करवा सकते हैं, या फिर मिनी ब्रांच बैंक के द्वारा भी ट्रांसफर करवा सकते हैं। लेकिन हाँ, अपना मोबाइल नंबर और साथ में पेमेंट कंफर्मेशन का प्रूफ इस नंबर पे आपको सेंड करना पड़ेगा। आपको बता दूं जी कि यहाँ पे लगभग 140 प्लस स्टूडेंट ज्वाइन कर चुके हैं और इन लोग को सबसे बड़ी बात है ना कि इन लोग नाइट में भी 2-3 बजे तक डिस्कशन करते रहते हैं आपस में, यानी फुल एनर्जेटिक के साथ स्टडी हो रहा है और सिलेक्शन होगा, हर हाल में होगा, बस आप लोग का डेडिकेशन चाहिए एग्जाम तक, ठीक है ना। तो इसी तरीके से सभी लोग ज्वाइन कीजिए। देख सकते हैं स्टूडेंट अपने अकॉर्डिंग जो भी माध्यम इनको बेस्ट लगता है अपने माध्यम से जो है, देखिए बहुत से कुछ सैंपल आप लोगों को रखा हूं जो देख सकते हैं सभी लोग जो ज्वाइन किए हैं, ठीक है ना। इसलिए आप सोचिए मत, जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए। पेड ग्रुप में बहुत मजा आने वाला है, बहुत ही मजा आने वाला है। जो पेड स्टूडेंट है उन लोग से भी आप राय ले सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए हम लोग यहाँ पे आज जो है चक्रवृद्धि ब्याज यानी कंपाउंड इंटरेस्ट का द एंड करने वाले हैं। और आप लोग को बता दूं अभी जो है दो बज रहा है ना, दो बजे जो क्लासेस हो रहा है, इसके बाद दो से तीन आपका क्लासेस चलेगा, चार पांच, पांच बजे आज मैं आप लोग को live आ रहा हूं, पांच पीएम में इवनिंग में, आज E V N I N G पांच पी एम इवनिंग में आज मैं live आ रहा हूं। सभी बच्चे प्रेजेंट होइएगा, किसी तरह का डाउट डिस्कशन हम लोग आपस में डिस्कशन करेंगे, कैसे कैसे और आगे का रणनीति है, कैसे और जो है सिलेक्शन जो है हम लोग को लेना है, वो चीज को आपको फोकस करना है। इसीलिए पांच बजे सभी लोग live आइएगा। पेड ग्रुप सभी को मैं बोल रहा हूं, सभी लोग ज्वाइन कीजिए। 399 कुछ नहीं है, सिर्फ और सिर्फ समझिए ना कि आपको हेल्प किया जा रहा है। आप एक बुक परचेज कीजिएगा तो दो से ढाई सौ रुपये लग जाता है, लेकिन उतना बेनिफिट नहीं होता जितना आपको पेड ग्रुप में आपको बेनिफिट होने वाला है, ठीक है ना। एकदम इन्वायरमेंट आपको क्लासेस की तरह मिलने वाला है। क्लास खत्म हुआ उसका सोल्यूशन आपको मिल जाएगा, डिस्कशन कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, यानी समझिए कि फुल टाइमिंग के साथ सभी चीज किया जा रहा है। इसलिए पेड ग्रुप सभी लोग ज्वाइन कीजिए। चलिए अब सभी लोग प्रेजेंट हो चुके हैं, तो चलिए हम लोग कंपाउंड इंटरेस्ट का द एंड करने वाले हैं। आज जुगाड़ लगाते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट का। तो चलिए सभी लोग रेडी हो चुके हैं, बोलिएगा एक, एक बार यस बोल दीजिए। सबसे, सबसे पहले थोड़ा सा हम लोग थ्योरी देखेंगे, उसके बाद हम लोग क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करेंगे। थ्योरी सबसे पहले आपको दिखाया जाता है, थ्योरी आपको करवाऊंगा सबसे पहले चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में। वैसे थ्योरी आपको पूछा नहीं जाएगा, मैं आपको ट्रिक बताऊंगा कैसे क्वेश्चन को सोल्व करना है इजी वे में एग्जाम में, वो चीज को आपको देखना है, ठीक है ना। तो चलिए सबसे पहले आप लोग चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में जानिए। कंपाउंड हम लोग यहाँ जो है सिंपल इंटरेस्ट कर चुके हैं, साधारण ब्याज। अब जो है चक्रवृद्धि ब्याज देखना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। चक्रवृद्धि ब्याज कैसे होगा जी, देखिएगा चक्रवृद्धि ब्याज को ब्याज का ब्याज बोला जाता है, यानी ब्याज पर ब्याज, यानी इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगता है ना, यानी सूद पे सूद लगता है ना, उसी को हम लोग चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं। चक्रवृद्धि ब्याज जो है, चक्रवृद्धि दो शब्दों से बना है। पहला शब्द है चक्र और दूसरा शब्द है वृद्धि। यानी कहने का मतलब सीधी सी बात हुआ, चक्र का अर्थ होता है चक्कर, चक्कर यानी साइकिल, यानी कहने का मतलब वृद्धि का अर्थ है बढ़ती है, इसीलिए चक्रवृद्धि, यानी कहने का मतलब साइकिल में बढ़ते जाती है दोस्तों। कहने का मतलब यहाँ डायरेक्ट होता है, सूद पे सूद जो लगता है, ब्याज पे जो ब्याज लगता है, एक साइकिल की तरह जो है इसका प्रक्रिया पूरा होता है, वही उसी चीज को बोला जाता है चक्रवृद्धि ब्याज। इसीलिए हम लोग को बोलते हैं, या इसीलिए चक्रवृद्धि ब्याज का अर्थ हुआ चक्कर की तरह घूमने वाला ब्याज, जिसका अर्थ हुआ ब्याज पर ब्याज। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये चीज आपको समझ में आ गया होगा ना, तो समझिए कि चक्रवृद्धि ब्याज आपको दिमाग में घुस गया होगा, जैसे सिंपल इंटरेस्ट साधारण ब्याज दिमाग में घुसा होगा। इसका आपको फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला सभी को पता होगा, मुझे जहां तक उम्मीद है। चक्रवृद्धि ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है जी, सभी को पता है कि नहीं? ये सभी को पता होगा, लेकिन हम लोग को एक ट्रिक के माध्यम से बनाना, क्योंकि ये फॉर्मूला यूज कीजिएगा ना तो आपको बहुत ही ज्यादा टाइम लगेगा, टाइम टेकन नहीं करना है, एग्जाम में मिनिमम टाइम में मैक्सिमम क्वेश्चन बनाना होता है। आपको वैसे ही ये फॉर्मूला याद कीजिएगा सभी लोग। आपको पेड ग्रुप में इसका सोल्यूशन जल्द ही मैं प्रोवाइड करा दूंगा, don't worry, tension नहीं लेना है। ये बराबर क्या होगा जी, P into one plus R by hundred के पावर एन होता है। क्या होता है? ए बराबर P into one plus R by hundred के पावर एन होता है, जहां P क्या है, मूलधन है, और यहाँ पे ब्याज की दर आर क्या है जी, ब्याज की दर यानी रेट है, कितना रेट से आपको इंटरेस्ट लग रहा है वो रेट है। एन क्या है, एन यहाँ पे वर्ष की संख्या है, ईयर है, ठीक है ना। एन क्या है, वर्ष की संख्या, ईयर है। ये क्या है, ये यहाँ पे मिश्रधन है। मिश्रधन बोले तो मिला हुआ धन, मूलधन प्लस ब्याज, मिला हुआ धन, ठीक है ना, मिला हुआ धन, ठीक है ना। यहां तक किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अगर आप ये फॉर्मूला को सभी लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। अब बताते हैं, ध्यान से देखिएगा। अगर क्वेश्चन में आपसे पूछ दे, ये भी भी लगा, ये पॉइंट को बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैं आपको ट्रिक से बताऊंगा कैसे सोल्व करना है। ध्यान से देखिएगा। अगर आपसे पूछ दे क्वेश्चन में छमाही अगर दे दिया रहे, कहने का मतलब आपको साल भर में नहीं छह महीना में इंटरेस्ट निकालना है, तब आपका फॉर्मूला क्या होगा, कुछ नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ जो रेट रहेगा, दर रहेगा ना, उसको दो से डिवाइड कर दिए। मान लेते दस दर दे रखा है दस परसेंट, तो आपको क्या करना पड़ेगा, दस बाई दो यानी पांच परसेंट उसका रेट हो जाएगा, ठीक है ना। दर को जो है दो से डिवाइड कर दिया जाता है और समय को दो से गुना कर दिया जाता है। यह चीज ध्यान में रखिए, रेट को दो से डिवाइड कर दिया जाता है, समय को दो से गुना कर दिया जाता है, अगर आपको छमाही में निकालना हो। बाकी यही फॉर्मूला पे पुट कर दीजिए, वही फॉर्मूला यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है ना। क्या लिखा गया है वो चीज को देख लीजिए, वो चीज को देख लीजिए। ए बराबर P into one plus R, यहाँ पे आर था, छमाही कर दिया तो आर बाई टू हो गया बटा हंड्रेड। यहाँ पे एन कितना था, ईयर एन था तो दुगना कर दिया यानी टू एन हो गया। बाकी वही चीज है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है ना। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन हिट करेगा, बेसिक नहीं पूछ देगा, ठीक है ना। चलिए अगर आपसे पूछ देगा कि ब्याज तिमाही हो, यानी कहने का मतलब तिमाही यानी तीन मंथ पे जो ब्याज लगता है, इंटरेस्ट लगता है ना, तब आपको कैसे बनाना होगा, आपको रेट में आर बाई फोर कर देना पड़ेगा, चार से डिवाइड कर देना पड़ेगा और समय में चार से गुना कर देना पड़ेगा। फुल एनर्जेटिक हो कि नहीं सभी लोग, किसी को प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा, दिमाग में घुसा दूंगा सभी क्वेश्चन, इसलिए ध्यान से पढ़ो, डिस्कशन न करो। मैं ऑलरेडी सुबह में देख रहा था बहुत स्टूडेंट आपस में डिस्कशन करते रहते हैं, डिस्कशन नहीं करना है। अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है चैट से, अगर कोई दिक्कत हो रहा है तो आप जो है चैट को डिस्कशन को ऑफ कर दीजिए, चैट देखिए ही मत, आप डायरेक्ट क्वेश्चन पढ़िए, थ्योरी क्लासेस को अटेंड कीजिए, ठीक है ना। अगर वैसा कुछ कोई स्टूडेंट करते हुए मुझे दिख जाएगा, डायरेक्ट उसको ब्लॉक कर दूंगा, डायरेक्ट ब्लॉक कर दिया जाएगा, उसके बाद दूर दूर तक ये चैनल दिखाई नहीं देने वाला है, ठीक है ना। इसलिए मैं बोलता हूं स्टडी करो सीरियस तरीका से, डिजिटल क्लास है, फुली इन्वायरमेंट, फ्रेश इन्वायरमेंट में रहा कीजिए, ठीक है ना। आपको कोई अगर कुछ बोलता है वो चीज पे मत जाइए कि वो क्या बोला, वो सोशल प्लेटफॉर्म है, जनरल प्लेटफॉर्म, कोई भी कुछ बोल सकता है, लेकिन मैं देख लूंगा ना, सीधे ब्लॉक कर दूंगा। इसलिए आप टेंशन नहीं लीजिए, आप चैट को हाइड करके या फिर चैट देखिए ही नहीं, डायरेक्ट आप लोग क्लासेस की तरह अटेंड कीजिए, ठीक है ना। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। ये फॉर्मूला अगर डायरेक्ट अगर रेट अगर आपको ब्याज तिमाही बोल देगा तीन मंथ पे इंटरेस्ट निकालने के लिए, तो आपको ये भी वीवीआई है, इसको भी लगाइए। क्या करना पड़ेगा, दर को आर बाई फोर हो जाएगा और समय को फोर एन हो जाएगा। चलिए यहां तक किसी को प्रॉब्लम है क्या? नहीं प्रॉब्लम है। आगे बढ़ते हैं। ये क्या बोला जा रहा है, ये पॉइंट को समझिए। यदि ब्याज की दर पहले एन वन वर्ष के लिए आर वन हो जाए, दूसरे एन टू वर्ष के लिए are to हो जाए, तो N one plus N two के बाद चक्रवृद्धि मिश्रधन क्या होगा। ये फॉर्मूला याद कर लीजिएगा, ठीक है ना। ऐसे मैं दे दूंगा, लेकिन इसका मैं ट्रिक से बताऊंगा, ऐसे क्वेश्चन पूछेगा तो, ठीक है ना। लेकिन फॉर्मूला भी दिमाग में होना चाहिए, फॉर्मूला याद रहेगा ना तो आपको ट्रिक भी नहीं भी रहेगा तो फॉर्मूला से आप बना सकते हैं, ठीक है ना। इसलिए आप फॉर्मूला भी जो बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो भी आपको जानना जरूरी है, तभी फॉर्मूला मजा आएगा बनाने में, फॉर्मूला जो है ट्रिक से। देखिएगा चक्रवृद्धि ब्याज सी आई यानी बराबर क्या होता है, चक्रवृद्धि मिश्रधन माइनस मूलधन होता है। वही चीज यहाँ पे अगर डायरेक्ट बोल दे और चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के लिए और चक्रवृद्धि मिश्रधन दे दे और मूलधन दे दे, तो ये फॉर्मूला से निकाल सकते हैं, ठीक है ना। ये फॉर्मूला को भी आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। पी क्या है, आर क्या है, एन क्या है, सभी लोग बता दिया गया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यदि समय पूर्णांक में नहीं हो, जैसे एन इतना हो, देखिएगा अगर आपको टाइम दे रखा है, अगर डायरेक्ट मान लेते टू ईयर थ्री ईयर अगर ऐसे नहीं दे रखा है, अगर पूर्णांक में दे रखा है तो क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं करना पड़ेगा, दो, दो पांच दूनी दस, एक ग्यारह बाई पांच, ग्यारह बाई पांच करके नहीं करना पड़ेगा। दो को एजिटिव वन बाई फाइव आर करके यूज कर सकते हैं। इसको छोड़िए, इसको छोड़िए, ये पॉइंट को जस्ट स्क्रीनशॉट रखिए, मैं आपको क्वेश्चन में करवाऊंगा इसको कैसे सोल्व करना है। ये पॉइंट को नोट डाउन कीजिएगा, ये पॉइंट को आपको नोट डाउन कीजिएगा और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा के स्टार मारिए। ये पॉइंट को सभी लोग स्टार मारिए, सभी लोग स्टार मारिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का डिफरेंस यानी अंतर डी दे रखा है तो आपको मूलधन क्या होगा, यानी d into hundred upon R के पावर स्क्वायर, यानी दो वर्ष दे रखा है इसीलिए दो हो गया, आर बराबर ब्याज दर हो गया, ठीक है ना। ये फॉर्मूला को नोट डाउन कर लीजिएगा, मैं इससे भी आपको डायरेक्ट ट्रिक में आपको समझाऊंगा क्वेश्चन में, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए हम लोग बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लिए, क्या है आर, क्या है पी, क्या है और चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है, कैसे निकालते हैं, उसका फॉर्मूला क्या है। अब हम लोग क्वेश्चन को लगाते हैं। सभी लोग रेडी हो गए तो सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए। टारगेट है, इस वीडियो का टारगेट है 200 प्लस लाइक का, 200 प्लस लाइक और 200 प्लस live में होने चाहिए, ये टारगेट है। ये टारगेट आप लोग अचीव कर सकते हो। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और बी रेडी हो जाइए। हम लोग ट्रिक के साथ क्वेश्चन को अब बनाने वाले हैं। चलिए सभी लोग रेडी हो गए, यस सर यस सर बोल दीजिए, तभी हम लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं आगे। चलिए सभी लोग रेडी हो गए अब लगता है। कोई डिस्कशन नहीं, कोई डिस्कशन नहीं होना चाहिए, ओनली स्टडी पे फोकस होना चाहिए। जैसे आप डिस्कशन ग्रुप में आप लोग स्टडी सीरियस तरीका से करते हैं ना, सेम उसी तरीका से कौन क्या बोल रहा है उस चीज में फोकस मत कीजिए। ये सोशल प्लेटफॉर्म में कोई भी कुछ बोल सकता है, लेकिन मैं देख लूंगा तो ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है ना। इसलिए आप फोकस कीजिए अपना क्वेश्चन पे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं। सभी लोग पेड ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा जी, मैं फिर से बोल रहा हूं, देखिएगा क्या है जी, सौ रुपया का दो वर्ष का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग बनाइएगा। सभी से पहले मैं आंसर देखना चाहता हूं, उसके बाद मैं बनाऊंगा, उसके बाद मैं बनाऊंगा। सभी लोग सबसे पहले दीजिए, आपको 20 सेकंड का समय दिया जा रहा है, सभी लोग बनाइएगा। चलिए फॉर्मूला भी मैं लिख देता हूं, ए बराबर P into one plus R Y hundred के पावर एन, ठीक है ना। इससे भी आप चलेगा, ये फॉर्मूला से तो आप लोग बहुत लोग बना दीजिएगा, ए बराबर P into one plus R Y hundred का पावर एन। ये फॉर्मूला बेसिक जो हर किसी को किताबी बुक जो मेथड होता है हर कोई बना दीजिएगा। क्या करना पड़ेगा जी, मैं ये भी आपको सबसे पहले बता दूं, P कितना दे रखा है, हंड्रेड दे रखा है, वन प्लस आर कितना दस बाई हंड्रेड के पावर एन कितना दे रखा है, दो दे रखा है, माइनस वन, माइनस वन हो जाएगा ना, माइनस वन। इससे आप लोग डायरेक्ट निकाल सकते हैं, ठीक है ना, डायरेक्ट इससे आप लोग निकाल सकते हैं। लेकिन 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 ये फॉर्मूला आपको बनाना है तो बनाइए, लेकिन टाइम टेकन हो जाएगा। मैं आपको चक्रवृद्धि ब्याज का ट्रिक बताता हूं, ध्यान से देखिएगा, सभी लोग ध्यान से देखिएगा। ट्रिक, ये ट्रिक है, कोई भी क्वेश्चन चक्रवृद्धि ब्याज का पूछ देना, डायरेक्ट बनेगा। कैसे बनेगा ध्यान से देखिएगा।
अगर आपको वन ईयर का बोले, देखिएगा, जैसे अगर आपको वन ईयर वन ईयर का अगर निकालने के लिए बोल दे तो वन ईयर के लिए one year sorry one year का तो होता ही नहीं, वन ईयर तो डायरेक्ट वन ईयर वही रहेगा ना। मान लेते हैं आपको टू ईयर के लिए बोल दे, टू ईयर के लिए कंपाउंड इंटरेस्ट सीआई निकालने के लिए बोल दे, तो आपका ट्रिक हुआ क्या, टू एंड वन होगा। अगर थ्री ईयर के लिए बोल दे तो आपको क्या होगा, थ्री ईयर के लिए तो आपको थ्री थ्री वन होगा। अगर आपको फोर ईयर के लिए बोल दे तो आपको सी आई क्या होगा, four six four one. Generally चार ईयर तक पूछता है, ठीक है ना, आगे हम लोग नहीं देखते थे, चार ईयर तक जनरली पूछता है। चलिएगा, ये ट्रिक हुआ, ये ट्रिक को अप्लाई कैसे करना है वो चीज को देखिए। ट्रिक हमको क्या बोला जा रहा है, दो ईयर का बोला जा रहा है, तो दो ईयर में अप्लाई कीजिए, इस चीज को रहने दीजिए, दो ईयर में अप्लाई कीजिए। क्या आप अप्लाई कीजिएगा, क्या दे रखा है यहाँ जी, सौ रुपया का ना, सौ का कितना है दस परसेंट, दस परसेंट निकाल दीजिए, दस परसेंट निकल गया, कितना आ गया, दस रुपया आ गया। क्या करना है, दो और वन, दो से गुना करना है, दस में दो से गुना कर दीजिए, दस दूनी बीस रुपया हो गया। अब ये जो दस है ना, यहाँ पे फिर लिख दीजिए दस, इसको फिर दस परसेंट जो है दो ईयर है ना, एक ईयर तो निकाल दीजिए, एक ईयर फिर निकालिए, इसका फिर दस परसेंट निकाल दीजिए, दस का दस परसेंट क्या हो गया, क्या हो गया जी, एक रुपया हो गया। फिर क्या से गुना करना है, एक से गुना करना है, यानी वन गुने वन यानी एक रुपया हो गया। और दोनों को ऐड कर दीजिए, बीस और एक कितना हो गया, बीस और एक इक्कीस रुपया हो गया। इक्कीस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। किसी को प्रॉब्लम, किसी को प्रॉब्लम एनीबॉडी बताइएगा। किसी तरह के आपको डायरेक्ट पूछे ना, ये फॉर्मूला यूज नहीं करना, डायरेक्ट आपको इस मेथड से बनाना, डायरेक्ट आपको बन जाएगा। दो चार गो क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, आपको आसानी से बन जाएगा, ठीक है ना। इक्कीस रुपया इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। वही आपको मैं बता दूं, थ्री ईयर के लिए पूछे तो आपको क्या करना पड़ेगा, हंड्रेड का दस परसेंट निकाल दीजिए, दस परसेंट के बारे में बोल रहा है ना अभी यहाँ इस क्वेश्चन में, हंड्रेड का दस परसेंट निकाल दीजिए, जितना आएगा उसको पहले थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, उसको लिख दीजिए, और जो आया था ना उसको फिर से दस परसेंट निकालिए, उसको फिर थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए, जो आएगा लिख दीजिए, फिर उसको दस से निकालिए, आएगा उसको लिख दीजिए, सभी को जोड़ दीजिए, आपका चक्रवृद्धि ब्याज डायरेक्ट आ जाएगा। ये ट्रिक जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है, बहुत इंपॉर्टेंट। जब मैं आपको रेलवे का, एसएससी का, सभी का तैयारी करवाता था ना, ये ट्रिक आप लोग स्टूडेंट को समझाया था, बहुत मजा आया था स्टूडेंट, बहुत इंटरेस्टिंग तरीका समझे थे, किसी तरह का डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। मैं आपको बेसिक से बता रहा हूँ एंड साथ में ट्रिक भी बता रहा हूँ। किसी तरह का डाउट होता है पेड ग्रुप में डायरेक्ट पूछ सकते हैं बिना किसी हेजिटेशन के, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा। दो ईयर के हम लोग निकाल दिए ट्रिक से, आगे क्वेश्चन अगर तीन ईयर के पूछेगा तो डायरेक्ट उससे भी निकाल देंगे। तीन ईयर का ट्रिक याद करना, three three one, four year का फोर सिक्स फोर वन। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, इसको इसको बनाइए। ये क्वेश्चन क्या है जी, यदि किसी धन का साधारण ब्याज तीन वर्ष के लिए चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन सौ तीन पॉइंट सिक्स रुपया हो तो उसी धन का उसी समय के लिए उसी दर से चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन टाइम टेकन वाला क्वेश्चन है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन जो ऐसे देखा जाए तो टाइम टेकन वाला क्वेश्चन, लेकिन ट्राई कीजिए, every student must try to solve this question. सभी लोग ट्राई कीजिएगा, सभी स्टूडेंट ट्राई कीजिएगा। आपको 20 से 30 सेकंड समय दिया जा रहा है, सब लोग बनाइएगा, मैं इसके बाद बनाऊंगा, ठीक है ना। फुल एनर्जेटिक के साथ रहा कीजिए, क्लासेज में किसी तरह का डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। यदि किसी धन का साधारण ब्याज, धन हमको पता नहीं है, हमको धन निकालना है, तीन सौ तीन रुपया साठ पैसा हो जाता, किसी धन का साधारण ब्याज तीन वर्ष के लिए चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से तीन सौ तीन रुपया हो जाता है, तो उसी धन का उसी समय के लिए उसी दर से चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। साला ये तो इंटरेस्टिंग है, क्वेश्चन बना दिया है। क्या है, सबसे पहले इसको क्या करना पड़ेगा ना, साधारण ब्याज है ना जी, तो साधारण ब्याज से मूलधन निकाल लीजिए। देखिएगा ये जो साधारण ब्याज जो दे रखा है ना, धन बराबर साधारण ब्याज तीन वर्ष के लिए चार परसेंट वार्षिक ब्याज के दर से इतना हो जा रहा है, तो साधारण ब्याज का इससे जो है ना मूलधन निकाल लीजिए। जब मूलधन निकल जाएगा तो चक्रवृद्धि ब्याज तो आसानी से निकल जाएगा। मूलधन निकल गया तो चक्रवृद्धि ब्याज आसानी से निकल जाएगा। जो आपको ट्रिक बताया गया वो ट्रिक से बना दीजिए। ऐसे टाइम टेकन क्वेश्चन है, इसको बहुत ज्यादा टाइम टेकन लग जाएगा अगर बेसिक मेथड से बनाइएगा तो। ध्यान से देखिएगा क्या बोला जा रहा है, किसी धन का ना, धन मुझे पता नहीं है, धन मुझे पता नहीं है, साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला आपको क्या बताया था जी, मूलधन गुने समय गुने दर बट्टा क्या बताए थे, सौ बताए थे। सिंपल साधारण ब्याज कितना दे रखा है जी, तीन सौ तीन पॉइंट सिक्स जीरो दे रखा है। इससे हमको मूलधन निकाल लेते हैं, मूलधन हमको निकाल लेते हैं, मूलधन एजिटी लिख देते हैं, मूलधन। समय कितना दे रखा है, तीन दे रखा है, दर कितना है, चार परसेंट है, बट्टा में सौ कर देते हैं, यानी मूलधन इससे निकाल दीजिए, मूलधन क्या आ जाएगा, तीन सौ तीन पॉइंट सिक्स जीरो गुने सौ बट्टा तीन गुने चार, यानी कहने का मतलब मूलधन जो आ गया पच्चीस सौ तीस रुपया आ गया, ठीक है ना। मूलधन जो आ गया पच्चीस सौ तीस रुपये से सोल्व कर दीजिए, पच्चीस सौ तीस आ जाएगा, ठीक है ना, पच्चीस सौ तीस रुपया आ गया। किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। जब हमको मूलधन पच्चीस सौ तीस रुपया आ गया, टाइम टेकन क्वेश्चन है, लेकिन ये सबसे टफ लेवल का क्वेश्चन आपको काउंट किया जाएगा, ठीक है ना। मूलधन जब पता चले, क्योंकि दोनों से रिलेट करके बनाया हुआ है, मूलधन इतना आ गया था, वो क्या निकालना है, उसी धन का उसी समय के लिए चक्रवृद्धि ब्याज निकालना है। यानी हमको मूलधन, मूलधन हमको पता चल गया कितना, पच्चीस सौ तीस रुपया। हमको क्या है, रेट वही लेना है ना, रेट हमको पता चल गया कितना, चार परसेंट दिया उसी रेट से और उसी वर्ष के लिए, यानी टाइम कितना दे रखा है, थ्री ईयर। तो आपको डायरेक्ट निकाल दीजिए, पच्चीस सौ क्या है जी, 2530 है ना, डायरेक्ट फॉर्मूला से बना सकते हैं, वो जो फॉर्मूला आपको बताया गया था P into one plus R by hundred का पावर एन माइनस वन, वो फॉर्मूला से बना सकते हैं, लेकिन मैं ट्रिक से बता रहा हूँ, ट्रिक से बता रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। आपको क्या निकालना है इसमें, इसमें आपको S I, sorry C I निकालना है। सी आई बराबर डायरेक्ट निकाल सकते हैं फॉर्मूला से, फॉर्मूला लगा कर निकाल सकते हैं, लेकिन मैं ट्रिक बता रहा हूँ। देखिएगा थ्री ईयर के लिए है ना, four three year, be concentrate. आपको क्या बताया गया, थ्री थ्री वन बताया गया है, यानी कितना है 2530 का कितना परसेंट है जी, चार परसेंट है। चार परसेंट निकालिए तो ये से कैंसिल आउट हो गया, और यानी कहने का मतलब चरतरी के बारह, पच्चीस चौके सौ, एक सौ एक, यानी कहने का मतलब एक सौ एक पॉइंट टू हो गया। एक सौ एक पॉइंट टू गुने तीन कीजिएगा तो क्या होगा, तीन से मल्टीप्लाई पहले करना है, तीन दूनी छः, तीन दस तीन तीस, कितना हो गया तीन सौ तीन पॉइंट छः हो गया। ठीक है, यहाँ पर तक ये चीज हो गया। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अब क्या है जी, एक सौ एक पॉइंट टू का फिर से चार परसेंट निकाल दीजिए, क्या हो गया, पॉइंट को हटा देते हैं, पॉइंट को एक और जीरो आ गया, क्या हो गया, चार दूनी के आठ हो गया, डायरेक्ट जीरो, चार दूनी के आठ एंड चार दस चौके चालीस, एक दो तीन, यानी फोर पॉइंट फोर एट गुने तीन कर दीजिए, क्या हो गया, अठारह के चौबीस के चार, चार तीन के बारह, तेरह चौदह एंड चौदह के चौदह, चार तीन के बारह, तो क्या जीरो है, तीन वो। चलिए यहाँ आ गया। अब क्या है जी, four point zero four eight का फिर से चार परसेंट निकाल दीजिए, ठीक है ना। ये ट्रिक बहुत ही मजेदार है, ये ट्रिक बहुत ही मजेदार है, दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिएगा ना, बहुत मजा आ जाएगा। फिर से पॉइंट को हटा देते हैं, क्या होगा, पॉइंट हटाइएगा तो आठ चौका बत्तीस के दो, चार चौका सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस, चार चौका सोलह, कितना आ गया, ध्यान से देखिएगा। इसको डायरेक्ट देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, फोर पॉइंट है ना, क्या एक दो तीन, तो तीनों जीरो और दे दीजिए, दो तीन, यानी कहने का मतलब क्या हो गया, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, पॉइंट में आ गया, पॉइंट में सभी को जोड़ दीजिए, यानी point one six one nine two आ रहा है ना। डायरेक्ट इसको जोड़ दीजिए ना, डायरेक्ट क्या होगा, पहला क्या है जी तीन सौ तीन पॉइंट सिक्स है, दूसरा बारह पॉइंट वन फोर है, यानी कहने का मतलब तीसरा क्या पॉइंट में तीन दो पाँच एक तीन, यानी चार छः एक सात, यानी तीन सौ पंद्रह पॉइंट समथिंग होगा। इसको भी जोड़िएगा तो पॉइंट में है ना, यानी तीन सौ पंद्रह पॉइंट समथिंग होगा, जो कि ऑप्शन में है क्या, तीन सौ पंद्रह। ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ये ट्रिक बहुत ही कारगर है, बस आपको प्रैक्टिस दो चार क्वेश्चन कर लीजिएगा ना तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को सोल्व कर दीजिएगा, ठीक है ना। ये ट्रिक से भी बना सकते हैं या फिर आप बेसिक फॉर्मूला जानते हैं P into one plus R by hundred का पावर एन माइनस वन, उससे बना सकते हैं। लेकिन ट्रिक ही मेथड आपको बहुत ही जबरदस्त है, इसको भी बना सकते हैं, इसको इस मेथड से बना सकते हैं। कंपाउंड इंटरेस्ट बराबर hundred into one plus R by hundred के पावर एन माइनस वन, इससे बना सकते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा ट्रिक से बनाइए, दो चार क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, उसके बाद आसानी से बन जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा क्या जा रहा है जी, वो थर्ड नंबर क्वेश्चन पे। ये थर्ड नंबर क्या है, पांच परसेंट की दर से दो वर्ष के लिए चार सौ का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। बीस सेकंड का समय दिया जा रहा है, सब लोग बनाइएगा। ये क्वेश्चन आपको कंपाउंड सिंपल इंटरेस्ट में बनाया गया था, सिंपल इंटरेस्ट में भी इस टाइप का क्वेश्चन आपको बताया गया था जी। पांच परसेंट की दर से दो वर्ष के लिए चार सौ का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पांच परसेंट की दर से दो वर्ष के लिए चार सौ का, ये दोनों मेथड से बना सकते हैं। डायरेक्ट पहले कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल सकते हैं और सीआई जो है क्या बोलते हैं साधारण ब्याज निकाल सकते हैं, और उसके बाद दोनों को माइनस करके उससे भी आंसर आ जाएगा। या फिर आप निकाल सकते हैं दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज सबसे पहले निकालिए कितना होगा। आ, हाँ वही वही मेथड सही है। दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज निकाल करके अंतर कर दीजिए, यानी सबसे पहले साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट निकाल दे। सिंपल इंटरेस्ट क्या हो जाएगा, मूलधन गुने समय गुने दर बटा सौ, यानी मूलधन कितना है चार सौ गुने पांच गुने दो बटा सौ, कितना हो गया जी, चालीस हो गया, चालीस रुपया। अब कंपाउंड इंटरेस्ट निकाल दीजिए। कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे निकलेगा, चार सौ है ना, चार सौ का आपको दो वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए टू ईयर ट्रिक क्या बताया गया था, टू और वन, इसका डायरेक्ट पांच परसेंट निकाल दीजिए। चार सौ का पांच परसेंट कितना हो गया, पच्चों का बीस रुपया हो गया, बीस गुने दो कर दीजिए, बीस दूनी चालीस रुपया हो गया, ठीक है। अब बीस का फिर से, बीस का फिर से पांच परसेंट निकाल दीजिए, बीस पच्चीस सौ, ये से कैंसिल यानी एक हो गया, यानी वन गुने वन कर दीजिएगा, वन गुने वन बराबर वन ही तो होगा ना, यानी सी आई कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आ गया, चालीस एक इकतालीस, इकतालीस रुपया आ गया। और एस आई सिंपल इंटरेस्ट कितना है चालीस, यानी सी आई माइनस एस आई बराबर इकतालीस माइनस चालीस बराबर एक, ठीक है ना, एक, यानी ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो। किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा रहा है, इस क्वेश्चन को बनाइए, मजा आ जाएगा। क्या है क्वेश्चन जी, ध्यान से देखिएगा। एक सौ एक कितना बोला जा रहा है वो चीज को देखिए, क्या बोला जा रहा है जो आपसे पूछा जा रहा है 121 रुपया का दो वर्ष के लिए 10 परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का डिफरेंस क्या होगा। बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, सभी से मैं आंसर देखना चाहता हूं, सभी स्टूडेंट से आंसर देखना चाहता हूं। आपको सिंपल इंटरेस्ट में क्वेश्चन करवाया गया है, सिंपल इंटरेस्ट में ऐसे क्वेश्चन करवाया गया है, सभी स्टूडेंट से आंसर मैं देखना चाहता हूं, प्रत्येक स्टूडेंट से आंसर देखना चाहता हूं। 121 रुपया का दो वर्ष के लिए 10 परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से साधारण ब्याज और इस चक्रवृद्धि ब्याज का डिफरेंस क्या होगा। डिफरेंस आपको ट्रिक बताया गया था, क्या बताया गया था जी? बताया गया था P into R by hundred के पावर एन बताया गया था। यानी P कितना है जी? P आपको 121 रुपया का, 121 है ना, 121 गुने आर कितना है दस बाई हंड्रेड गुने दस बाई हंड्रेड। क्यों किए? क्योंकि एन बराबर दो है दो वर्ष के लिए, यानी डायरेक्ट मैं पुट कर दिया हूं, ठीक है ना। दो वर्ष के लिए दस बाई हंड्रेड, दस बाई हंड्रेड दोनों वर्ष के लिए आ गया। यानी कहने का मतलब ये से कैंसिल हो जाएगा, यानी 121 को दो पॉइंट हटा दीजिए, one point one point two one रुपया, वन पॉइंट टू वन रुपया आ जाएगा, वन पॉइंट टू वन जो कि ऑप्शन डी में गिवन है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। किसी को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। कल के भी क्लास में कंपाउंड इंटरेस्ट में भी करवाया गया था। चलिए इस क्वेश्चन को बनाइए सभी लोग, ये क्वेश्चन को बनाइएगा। यदि किसी नगर की जनसंख्या पांच लाख है और प्रति वर्ष के अंत में दस परसेंट की दर से बढ़ जाती है तो दो वर्ष बाद उस नगर की जनसंख्या कितनी होगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भी लगा लीजिए क्योंकि पूछा जाता है इस टाइप का क्वेश्चन, जनसंख्या ये सब निकालने का क्वेश्चन, ठीक है ना। बनाइएगा सब लोग, ओ, हाँ डायरेक्ट बनाइएगा, मजा आ जाएगा बनाने में। सभी से आंसर आना चाहिए जी, इस टाइप के क्वेश्चन में गड़बड़ नहीं करना है। चलिए बहुत लोग आंसर भी दे रहे हैं, करेक्ट आंसर सभी से आना चाहिए। क्या है जी, यहाँ पे ध्यान से देखिए, दो वर्ष के बाद जनसंख्या बोला जा रहा है ना, पहले जनसंख्या क्या है, पहले जनसंख्या पांच लाख है, पांच लाख पे क्या जीरो होता है जी, दो दो चार एक पांच जीरो होता है, एक दो तीन चार पांच जीरो होता है, पांच लाख है ना, इसलिए P into one plus R by hundred होता है ना, यानी one plus R by hundred, R कितना है दस बाई हंड्रेड के पावर एन, दो वर्ष के लिए ना, दो डायरेक्ट निकाल दीजिए, हाँ दो डायरेक्ट निकाल दीजिए। दोनों मेथड ठीक मेथड से बना सकते हैं, ऐसे बना सकते हैं, आपका आंसर आ जाएगा। क्या है जी, आ, ये है, यानी कहने का मतलब क्या हो गया, यानी पांच पे पांच जीरो, दो दो चार एक पांच जीरो का क्या हो जाएगा, ये से कैंसिल हो गया, दस और एक ग्यारह, ग्यारह बाई दस, ग्यारह बाई दस, दो वर्ष है ना, दो, दो बार ग्यारह बाई दस। इसको सोल्व आउट कर लीजिएगा, ये दो शून्य से तो ये दो शून्य हो गया, ग्यारह ग्यारह इक्कीस से एक सौ इक्कीस गुने पाँच कर दीजिएगा, यानी छः सौ पाँच, छः सौ पाँच में क्या जीरो हो गया, तीन जीरो, एक दो तीन, यानी कहने का मतलब क्या हो गया जी, छः सौ पाँच पे तीन जीरो, यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। किसी को प्रॉब्लम, किसी को एनीबॉडी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन आपसे पूछा क्या जा रहा है वो चीज को देखिए। अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, क्या बोला जा रहा है। एक नगर की जनसंख्या दस हजार छह सौ अड़तालीस है, यदि दस वर्ष दस परसेंट प्रति वर्ष बढ़ती है तो तेईस साल पहले कितना था। दोनों क्वेश्चन में डिफरेंस है, ये तेईस इतना पांच साल, इसमें क्या है ध्यान से देखिएगा, इसमें जो बोल, बोला गया था, इसमें आपको बोला गया था कि यहाँ पे निकालना है दो साल बाद निकालना है, लेकिन इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है तेईस साल पहले निकालना है। दोनों क्वेश्चन में डिफरेंस है जी, बनाइएगा सभी लोग, सभी लोग बनाइएगा, कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तभी बन पाएगा। यानी कहने का मतलब तीन साल पहले नगर की जनसंख्या मान लेते हैं एक्स था, लेट सपोज दैट लेट्स तीन साल पहले, थ्री ईयर अगो, हिंदी में लिख देते हैं, बहुत स्टूडेंट हिंदी वाले हैं, तीन साल पहले, तीन साल पहले, तीन साल पहले जनसंख्या कितना था, जनसंख्या कितना था, एक्स था, एक्स था मान लेते हैं, ठीक है ना। अब निकालिएगा पी इंटू कम क्या है जी, हाँ डायरेक्ट निकालिएगा कितना है, आप जनसंख्या कितना दोनों ऐड करें कितना आ गया है, दस हजार छह सौ अड़तालीस, दस हजार छह सौ अड़तालीस, ठीक है ना। इतना बराबर क्या हो जाएगा, पी कितना है, इसको एक्स मान लेते हैं, x into one plus R by hundred, R कितना है दस बाई हंड्रेड के पावर एन के, एन के जगह कितना तीन, हाँ एन के जगह कितना है जी, एन के जगह आपको कितना है, एक नगर की जनसंख्या दस हजार छह सौ अड़तालीस है, यदि तेईस दस परसेंट बढ़ती है, दस परसेंट बढ़ती है तो तेईस साल पहले कितना था। ये तेईस साल पहले नहीं है, क्वेश्चन में एरर है, क्वेश्चन में एरर है। तेईस साल रहेगा तो तेईस लिख दीजिएगा, लेकिन तेईस साल निकालने का मतलब समझ में आ रहा है, बहुत डिफरेंस हो जाएगा। तीन साल पहले के बोला जा रहा है, ठीक है ना। तीन साल पहले की जनसंख्या क्या था, मान लेट सपोज तीन साल पहले की जनसंख्या एक्स था, यानी दस, यानी एक्स इंटू वन प्लस दस बाई हंड्रेड के पावर थ्री हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या होगा जी, एक्स इंटू एक्स गुने ये से कैंसिल हो गया, यानी दस दस एक ग्यारह बाई दस, ग्यारह बाई दस के पावर क्या हो गया, क्यूब हो गया। यानी कहने का मतलब एक्स गुने ग्यारह एक ऐसा एक सौ इक्कीस गुने ग्यारह यानी तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस अपॉन क्या हो गया, तीन जीरो हो गया, ठीक है ना। तो एक्स बराबर क्या हो गया, एक्स बराबर डायरेक्ट निकाल दीजिए, एक्स बराबर आ गया दस हजार छः सौ अड़तालीस, दस हजार छः सौ अड़तालीस गुने एक हजार अपॉन तेरह सौ इकतीस हो जाएगा। इसको सोल्व आउट कीजिएगा तो आठ हजार आएगा, यानी एक्स बराबर आठ हजार जो है इस शहर का जनसंख्या तीन साल पहले था। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे जो पूछा जा रहा है वो क्या पूछा जा रहा है वो चीज को देखिए। चलिए ये क्वेश्चन मुजवानी क्वेश्चन देखना है, आंसर देना है। किसी धन के दो वर्ष के बाद साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर निम्न में से किसके बराबर है? सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। फुल एनर्जेटिक के साथ हम लोग कंपाउंड इंटरेस्ट एक क्वेश्चन सिर्फ पूछा जाता है, इसको द एंड करने वाले हैं, ठीक है ना। बनाइएगा सब लोग, सभी आंसर आना चाहिए। क्या बोला जा रहा है जी? आ, हाँ, किसी धन के दो वर्ष के साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का जो डिफरेंस होगा वो क्या होता है? ऑलरेडी बताया था, साधारण ब्याज जो आपने पढ़ लिया है, चक्रवृद्धि ब्याज जो पढ़ लिया है, तो डिफरेंस क्या होगा? डिफरेंस वही होगा ना, धन के एक वर्ष के बाद साधारण ब्याज और एक वर्ष के बाद ब्याज, यानी ब्याजों के ब्याज जो लगता है वही डिफरेंस होगा ना। यानी ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया जा रहा है, वो चीज को देखिए। अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा रहा है ये है आपका क्वेश्चन है, एक फैक्ट्री में सत्ताईस हजार चार सौ रुपये की मशीन लगी हुई है, यदि प्रयोग में आने के कारण उसका मूल्य प्रतिवर्ष पांच परसेंट कम हो जाता है तो तीन वर्ष बाद उसका मूलधन क्या होगा? बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये थोड़ा हार्ड लेवल का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, बनाइएगा सभी लोग। सभी से करेक्ट आंसर आना चाहिए जी, सभी से करेक्ट आंसर आना चाहिए। Every student must try to solve this question. सभी से करेक्ट आंसर आना चाहिए, बनाइएगा। ध्यान से देखिए क्या बोले यार, एक फैक्ट्री है, फैक्ट्री में क्या है, सत्ताईस हजार चार सौ रुपया का मशीन लगा हुआ है। यदि प्रयोग में आने के कारण इसका मूल्य प्रति वर्ष पांच परसेंट कम हो जाता है तो तीन वर्ष बाद उसका मूल्य क्या होगा? तो तीन वर्ष बाद जाहिर सी बात है कि सत्ताईस हजार चार सौ से कम ही होगा। कितना कम होगा? पांच परसेंट। बार बार कम जा रहा है, तीन बार कितना बार कर रहा है कम कर रहा है, तीन साल बाद होना यानी तीन बार कम रहा है। यानी कहने का मतलब क्या होगा जी, डायरेक्ट निकाल दीजिए सत्ताईस हजार चार सौ इंटू वन माइनस पांच बाई कम रहा इसीलिए माइनस किया गया, ध्यान से देखिएगा, अपॉन थ्री हो जाएगा। यानी कहने का मतलब क्या हो जाएगा, सत्ताईस हजार चार सौ इंटू वन माइनस बीस पच्चीस सौ, बीस माइनस वन यानी उन्नीस बाई बीस उन्नीस बाई बीस के पावर हो गया थ्री हो गया, यानी कहने का मतलब सत्ताईस हजार चार सौ गुने उन्नीस बाई बीस गुने उन्नीस बाई बीस गुने उन्नीस बाई बीस कीजिएगा तो आपका सोल्व कर लीजिएगा, मैं सोल्व नहीं कर रहा हूँ, तेईस हजार चार सौ बानवे पॉइंट जीरो एट रुपया आएगा, जो कि चार सौ बानवे है ना, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। आगे क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा रहा है वो क्वेश्चन है जी, ध्यान से देखिएगा, वो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन को देखिए क्या बोला जा रहा है, क्वेश्चन को समझिए। पंद्रह हजार रुपया पर आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से एक वर्ष का ब्याज क्या होगा, जबकि ब्याज छमाही है। छमाही का मैं ट्रिक आपको बताया था क्या करना पड़ता है रेट और ईयर में, वो चीज दिमाग लगाइए और बनाइए, ठीक है ना। थ्योरी में अभी मैं करवाऊं जस्ट इस क्वेश्चन को वीवे लगाइए, छमाही और तिमाही से क्वेश्चन जरूर पूछ देता है, ठीक है ना। वीवे लगा के स्टार मार्क दीजिए जी, वीवे लगा के स्टार मार्क दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या इसको कैसे बनेगा, ध्यान से देखिएगा। दर आपको जो है ना छमाही है, छमाही यानी छह मंथ के बाद लगने वाला है, यानी दर जो है छमाही है, हिंदी वाले बहुत स्टूडेंट यहाँ पे बोल रहे हैं छमाही है, तो क्या होता है दर आधा हो जाता है, यानी आठ बाई दो हो जाएगा, यानी चार परसेंट हो जाएगा। और वही समय क्या हो जाएगा, समय दुगना हो जाता है, समय जो होता है टू टू टी हो जाता है, ठीक है ना। यानी एक वर्ष था तो एक गुने दो कीजिएगा तो दो वर्ष हो जाएगा, ठीक है ना, दो वर्ष हो जाएगा। अब निकाल निकाल दीजिए चक्रवृद्धि ब्याज, compound interest निकालना है, compound interest निकालना है तो डायरेक्ट निकाल दीजिए, ट्रिक से बनाइएगा या फिर वैसे बना दीजिए। ट्रिक से मैं बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा, ट्रिक मेथड या फिर बना सकते हैं वही वाला method P into one plus R by hundred का पावर एन माइनस वन, उसी बना सकते हैं। लेकिन compound interest का दो वर्ष के लिए ट्रिक बता रहा हूँ, दो वर्ष के लिए क्या बताया था, दो और वन लेना पड़ता है ट्रिक में, ठीक है ना। क्या है यहाँ पे पंद्रह हजार है, पंद्रह हजार का कितना परसेंट निकालना है जी, चार परसेंट निकाल दीजिए सबसे पहले। चार परसेंट कितना है, पंद्रह चौके साठ हो गया, साठ पे एक जीरो छः सौ, छः सौ को दो से गुना कर दीजिए बारह सौ हो गया, दो से पहला बार। उसके बाद फिर एजेटी लिख दीजिए छः सौ, छः सौ का फिर चार परसेंट निकाल दीजिए, यानी क्या हो गया चौबीस हो गया। चौबीस गुने वन कीजिएगा तो चौबीस होगा ना, गुने वन भी कीजिएगा तो चौबीस होगा ना, यानी कहने का मतलब बारह सौ, बारह सौ चौबीस, बारह सौ चौबीस का है क्या कहीं, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। देखिए इस ट्रिक से कितना आसानी से बन गया, ये ट्रिक से कितना आसानी से बन गया, उसमें उससे भी बन जाएगा, लेकिन टाइम टेकन होगा, इसलिए ट्रिक यूज किया कीजिए, सबसे बेहतरीन होता है, ठीक है ना। चलिए आगे क्वेश्चन की ओर मोहन करते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा रहा है वो क्वेश्चन है आपका, हाँ ये ये आपका बारह नंबर क्वेश्चन, इसको बनाते हैं, ध्यान से देखिएगा, मजेदार मजा आ जाएगा क्वेश्चन बनाने में। क्या है जी, ध्यान से देखिएगा, किसी धन राशि का आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर दे रखा है तो क्या होगा। आपको धन राशि निकालना है, मूलधन निकालना है। ये ट्रिक भी आपको कल के क्लास में बताया गया था और सबसे धमाकेदार तरीका से जबरदस्त ट्रिक बताया गया था और सभी सभी से कंप्लीट और करेक्ट आंसर आना चाहिए, गलत आंसर नहीं देना, मैं ऑलरेडी बता दिया हूं क्योंकि ये क्वेश्चन ऑलरेडी बहुत बार करवा दिया गया है। ध्यान से देखिएगा, किसी भी धन राशि क्या बनाना है जी, किसी भी धन राशि यानी मूलधन निकालना है, आठ परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से आपको मूलधन आपको निकालना, मूलधन बराबर भाट हो गया, आपको रेट यानी रेट आर बराबर कितना आठ परसेंट दे रखा है, ईयर आपको दे रखा है वाई ईयर यानी टाइम दे रखा है आपको टू ईयर दे रखा है, आपको चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का डिफरेंस जो दे रखा है, डिफरेंस आपको बत्तीस दे रखा है, आपको डिफरेंस बराबर क्या बताया गया था दोनों का, C I C I minus S I का डिफरेंस जो बताया गया था वो P into R by hundred के पावर एन बताया गया था। अगर दो वर्ष के लिए, अगर वही तीन वर्ष के लिए पूछता तो P into R by hundred के पावर एन यानी तीन सौ गुने में और करना पड़ता है, तीन सौ प्लस आर बाई हंड्रेड करना पड़ता है, लेकिन दो वर्ष के लिए है तो इसमें क्या करना पड़ेगा, पी आपको डिफरेंस कितना दे रखा है जी, डिफरेंस बत्तीस दे रखा है, पी आपको निकालना है, P into R by hundred, R कितना है, आर आठ बाई हंड्रेड गुने आठ बाई हंड्रेड कर देना पड़ेगा। इससे पी आप डायरेक्ट निकाल सकते हैं, पी कितना हो जाएगा जी, डायरेक्ट कर दीजिए, क्या हो जाएगा, बत्तीस गुने सौ गुने सौ बटा आठ गुने आठ हो जाएगा, आठ चौके बत्तीस हो जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, दो पचास बढ़ते कट जाएगा, दो पचास बढ़ते हुए यानी पांच हजार इसका प्रिंसिपल आ जाएगा। कितना आ जाएगा जी, फाइव थाउजेंड, पांच हजार इसका प्रिंसिपल आ जाएगा। यानी कहने का मतलब ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर। और किसी को प्रॉब्लम एनीबॉडी वीवे लगा करके इस क्वेश्चन को याद बनाने का प्रोसेस सभी लोग समझ गए ना, किसी तरह का डाउट नहीं होना चाहिए। अगर डाउट होता है आप डिस्कशन पेड ग्रुप वाले डिस्कशन में सभी इसका सोल्यूशन मैं जस्ट प्रोवाइड करा दूंगा, टेंशन नहीं लेना है, ठीक है ना। और मैं उम्मीद करता हूं सभी स्टूडेंट पेड ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को बनाइएगा। क्या क्वेश्चन है जी, यदि एक धन का चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार वर्ष में दुगना हो जाता है तो वह कितने वर्ष में आठ गुना हो जाएगा। कल के क्लासेस में भी आपको कंपाउंड सिंपल इंटरेस्ट में ये चीज बताया गया था और फुली ट्रिक के साथ बताया गया था आपको। इसमें आपको चक्रवृद्धि ब्याज पे ऐसे क्वेश्चन पूछ दे तो आपको कैसे बनाना है, लॉन्ग मेथड बुकिज मेथड में नहीं जाना है, मैं जो आपको बता रहा हूँ वो कॉन्सेप्ट को यूज करना है। इसका वैसे ट्रिक हो, जो आपको फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला से बना सकते हैं, लेकिन मैं आपको ट्रिक बताऊंगा और ट्रिक से बताना, ध्यान से देखिएगा, ट्रिक को समझिए, ये ट्रिक नहीं बोल सकते, ये मेरा अपना कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस लगाना है और क्वेश्चन को सोल्व करना है, ठीक है ना। और जो मैं बता रहा हूं ये आपको कहीं मिलने वाला नहीं है, ये चीज को ध्यान से देखिएगा कैसे जो बनेगा वो चीज देखिएगा। इस क्वेश्चन के लिए मैं जो कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस देखिएगा, कहीं ट्रिक इसको नहीं बोल सकते हैं।
कॉमन सेंस की बात है, कॉमन सेंस की बात है, ठीक है ना। ध्यान से देखिए कॉमन सेंस कैसे होगा जी, ध्यान से देखिएगा। आपको चक्रवृद्धि ब्याज बोला, यानी ब्याज पे भी ब्याज लगता है, यानी ध्यान से देखिएगा चार वर्ष में, फोर ईयर में क्या हो रहा है, दो गुना हो रहा है, फोर वर्ष में दुगना हो रहा है, तो आपको निकालना है आठ गुना, यानी चार चार आठ वर्ष में क्या होगा, आठ वर्ष में आपका दो और दो चार गुना हो जाएगा। यही अगर सिंपल इंटरेस्ट की बात करते तो आठ वर्ष में दो और एक तीन गुना होता, लेकिन इसमें ब्याज पे भी ब्याज लगता है, इसलिए उसका भी डबल हो जाएगा। आपको आठ गुना बोल रहा है, चार चार आठ चार बारह वर्ष में क्या होगा, बारह वर्ष में और यहाँ पे चार और दो छह गुना हो, यानी बारह वर्ष में क्या होगा जी, यानी कहने का मतलब बारह वर्ष में जो होगा इसका भी तो डबल हो जाएगा ना, तो चार दूनी आठ गुना हो जाएगा, यानी बारह वर्ष में डायरेक्ट आपका जो होगा आठ गुना, यानी ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ये ऐसे क्वेश्चन को ऐसे बनाया कीजिए, ठीक है ना, ट्रिक में कॉमन सेंस की बात है, कॉमन सेंस से बनाया कीजिए। अगर ये मेथड आपको नहीं पता चल रहा है, नहीं पता चल रहा है तो आप बेसिक कॉन्सेप्ट से ही बना सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा ये कॉमन सेंस से बनाइए, आपको क्वेश्चन देखते ही आंसर आएगा। बेसिक मेथड में बताता हूँ, क्वेश्चन सोल्व नहीं करूंगा। मान लेते हैं let suppose that, let suppose that मूलधन, मूलधन कितना दे रखा है जी, मूलधन देखिएगा, देखिएगा ये अलग ट्रिक जो है, लेट सपोज दैट मूलधन बराबर क्या है, हंड्रेड मान लेते हैं। मूलधन क्या मान लेते हैं, हंड्रेड रुपया मान लेते हैं। तो दो वर्ष के बाद, दो वर्ष टू ईयर के बाद, टू ईयर के बाद जो होगा मिश्र धन यानी मिला हुआ धन, मिश्र धन क्या होगा जी, दो सौ रुपया हो जाएगा, दो सौ रुपया हो जाएगा, बिल्कुल दो सौ रुपया हो जाएगा। जब दो सौ रुपया हो जाएगा तो आपको डायरेक्ट ये फॉर्मूला से यूज कर सकते हैं, क्या है, हाँ दो सौ रुपया हो जाएगा, यानी कहने का मतलब compound interest पर क्या होता है, ए बराबर P into one by one plus R by hundred का पावर एन, यानी दो सौ, दो सौ मिश्र धन बराबर क्या हो जाएगा, हंड्रेड मूलधन माने हैं दो हंड्रेड इंटू वन प्लस दर, दर को मान लेते हैं, दर हम लोग रेट मान लेते हैं, कितना मान लेते हैं, दर बटा सौ, आपको डायरेक्ट दर तो दिया हुआ नहीं है, यानी वन प्लस क्या हो जाएगा, दर, दर रेट, दर बटा हंड्रेड, दर बटा हंड्रेड के पावर कितना है, चार वर्ष ना, चार वर्ष, चार वर्ष, ठीक है, इतना हो गया। यानी कहने का मतलब क्या हो गया जी, ये से ये कैंसिल आउट हो गया, यानी दो बराबर क्या हो जाएगा, वन प्लस दर बटा हंड्रेड, हंड्रेड के पावर कितना हो जा रहा है, फोर हो जा रहा है, फोर हो जा रहा है ना। जब फोर हो जा रहा है तो आपको करना क्या है, वो चीज को देखिए, आपको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना, मिश्रधन को आठ गुना करना है। मिश्रधन को आठ गुना करने की, जब ये मिश्रधन है दो है, इसको आठ गुना कीजिएगा कैसे होगा, मिश्रधन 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 को क्या करना है, आठ गुना करना है, आठ गुना करना है, ठीक है ना, करना है तो क्या करना पड़ेगा, मिश्रधन को आठ गुना करना है तो इसको दो जो है क्यूब कर दीजिए, दो के पावर क्यूब, दो चार दो के क्यूब कीजिएगा तो आठ हो जाएगा क्या, बिल्कुल हो जाएगा। वन प्लस दर बटा हंड्रेड कीजिएगा तो इसको भी तो जब ये साइड क्यूब किए तो ये साइड भी तो क्यूब करना पड़ेगा, यानी कहने का मतलब ये चार है, इसको भी आप क्यूब कर दीजिए, क्यूब कर दीजिए, यानी कहने का मतलब क्या हो जाएगा, डायरेक्ट यहाँ पे सोल्व कीजिए, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ बराबर क्या हो जाएगा, आठ बराबर हो जाएगा वन प्लस दर दर, दर बटा हंड्रेड, दर बटा हंड्रेड और चार तरीके बारह। यानी कहने का मतलब सीधी सी बात हुआ, अब आगे सोल्व नहीं कुछ करना है, यहाँ पे मूल चार वर्ष में दुगना हो जा रहा है तो कितने वर्ष में आठ गुना हो जा रहा है, तो आठ गुना जो हो रहा है, मूलधन दो रुपया है तो इसको आठ गुना कितना वर्ष में हो रहा है, तीन वर्ष में तो नहीं हो रहा है, यहाँ पे चार वर्ष में तो नहीं हो रहा था, अब कितना हो रहा है बारह वर्ष में। जब बारह वर्ष हो गया तो मिश्रधन कितना हो गया, आठ गुना हो गया। यानी कहने का मतलब ईयर जो आ गया आपका बारह ईयर आ गया, बारह साल आ गया, ठीक है ना। ये ट्रिक भी आपको बहुत ही कारगर है, इससे बना सकते, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ये कॉमन सेंस से बना सकते हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्वेश्चन। चलिए आज हम लोग जो है क्या बोलते हैं जी, कंपाउंड इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट का द एंड यहाँ पे हो गया है, द एंड. compound interest एक क्वेश्चन पूछता है और आपको सभी टाइप का क्वेश्चन करवा दिया गया। कंपाउंड इंटरेस्ट का द एंड हो गया, यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट कंप्लीट हो गया है, कंपाउंड इंटरेस्ट का एंड हो गया। कौन तारीख हुआ है, उनतीस पाँच दो हजार बीस को, ठीक है ना। कंपाउंड इंटरेस्ट का द एंड हो गया है। सभी लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पाँच बजे live जरूर आएगा, पाँच बजे मैं आप लोग के सामने live आ रहा हूँ, ठीक है ना। तो सभी लोग पाँच बजे live आइएगा। और ये कंपाउंड इंटरेस्ट द एंड हो गया यहाँ पे, और इसका सॉल्यूशन मैं जल्द ही इसका जो है एक घंटे के बाद आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ PDF पेड वाले ग्रुप में। तो सभी लोग पेड ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए जो अभी तक ज्वाइन नहीं किए, और वीडियो को सभी लोग लाइक और शेयर कीजिए, ठीक है ना। मजा तरी-, मजेदार तरीका से स्टडी करना पॉलिटेक्निक का। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, ध्यान से देखिएगा। पेड ग्रुप आप लोग जो स्टूडेंट अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं, फटाफट सिलेक्शन ग्रुप जो पेड ग्रुप आप लोग के लिए जो बनाया गया है ना, इसको ज्वाइन कीजिए, बहुत ही बेनिफिट होने वाला और बहुत मजा आने वाला है। ये सब आपको बेनिफिट होने वाला, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मात्र आपको तीन सौ निन्यानवे रुपया पेड करना है, three ninety nine, three ninety nine just आप लोगों के लिए हेल्प किया जा रहा है, ठीक है ना। थ्री नाइनटी नाइन आप लोगों के लिए हेल्प किया जा रहा है। एक बुक परचेज कीजिएगा तो इससे कहीं ज्यादा आपको बेस्ट होने वाला है, लेकिन इससे आपको उससे कहीं ज्यादा बेनिफिट होने वाला है। आपको करना क्या है, किसी के माध-, किसी भी माध्यम से फोन पे, गूगल पे या किसी भी बैंक या फिर किसी रिश्तेदार, किसी रिलेशनशिप के द्वारा भी आप जो है ये अकाउंट नंबर पे थ्री नाइनटी सेंड कीजिए और ये जो मेरा पर्सनल जो है व्हाट्सएप नंबर, इससे इस पे आप उसका पेमेंट का कंफर्मेशन प्रूफ जो है इस पे सेंड कर दीजिएगा और ताकि मैं आपको पेड वाले ग्रुप में ऐड कर दूंगा। वहां पे एक डिस्कशन ग्रुप भी बनाया गया ओनली पेड स्टूडेंट के लिए, जहां पे किसी तरह का क्वेश्चन में डाउट होता है बेहिचक आप लोग वहां पे डायरेक्ट स्टूडेंट जो है पढ़ते रहते हैं और डिस्कशन करते रहते हैं, ठीक है ना। देख सकते हैं स्टूडेंट अपने माध्यम से, जिस माध्यम से इन लोगों को बेनिफिट हुआ है अपने माध्यम से पेड किए हैं, इसलिए देर मत कीजिए, जल्द से जल्द पेड कीजिए और पेड ग्रुप का बेनिफिट उठाइए, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।